अगर आपको बार-बार सर्दी लग जाती है, तो शुरुआत में पहले दो सप्ताह तक आप ठंडे पानी में एक चमच निलगरी का तेल डाल दें. अगर आपको बार-बार सर्दी लग जाती है, तो शुरुआत में पहले दो सप्ताह तक आप ठंडे पानी में एक चमच निलगरी का तेल डाल दें, और उसे अपने उपर उडेल लें. आप देखेंगे कि आपकी सर्दी चली जाएगी. निलगरी की तेल से नहीं, सिर्फ ठंडे पानी की वज़े से. अगर आपको कोई इंफेक्शन है या कुछ और है और बहुत ज्यादा कफ पैदा हो गई है, तो उसका अलग तरीके से इलाज करना ज़रूरी है. पर जैसा कि मैंने कहा, पानी को कमरे के तापमान से 5-8 डिगरी नीचे के बीच कहीं होना चाहिए, पानी बहुत ज्यादा ठंडा ना हो. हम आपको ये चीज उपलब्द करवाएंगे, जिसे ताई मन कहा जाता है, यानि कि धर्ती मा, ये 5 अलग अलग पहलूओं का मिश्रण है, लगभग 50 फीस्दी मिट्टी है, इसमें कुछ मात्रा में हरी मूंग डाल का आटा है, और इसमें और्गानिक कपूर जैसी चीजे ह और इसमें थोड़ा सा रीठा पाउडर होता है, और इसमें एक और बूटी होती है, ये सारी मिली हुई चीजें आप इसे लगा सकते हैं, अगर आपके पास समय हो, तो इसे करने का सबसे बढ़िया तरीका होगा, कि इसे अपने पूरे शरीर पर लगा कर अपने अभ्यास क और फिर बिना साबुन लगाए, सनान कर लें, ये साबुन का भी काम करेगा क्योंकि इसमें रीठे का पाउडर और कुछ दूसरे तत्व भी हैं, ये शरीर पर कपूर का भीना सा एहसास छोड़ जाएगा, ये कई तरह से स्वास्तिय के लिए बहुत अच्छा है, ये आपक तीन घंटे तक ऐसा करें, कोई क्रीम या तेल या कुछ भी न लगाएं, क्योंकि त्वचा को सांस लेनी होती है, सांस केवल नाक से ही नहीं ली जाती, त्वचा के हर रोम को सांस लेनी होती है, जितना अधेक ये शरीर सांस लेता है, उतना ही ये आपके आसपास की हर जब आप साबुन लगाते हैं, यहीं तो होता है, रोम बिंध हो जाते हैं. हाँ, अगर यह ज़रूरी है आपका शरीर कुछ ऐसी हालत में हैं कि आप साबुन का उप्योग करना चाहते हैं, तो ठीक है. आपका एकदम कठोर बनना ज़रूरी नहीं है. लेकिन आम तोर पर जागरोक रहना कि कुछ चिपचिपा लगाने से भी रोम छिदर बंध हो जाते हैं किसी भी तरह का केमिकल लगाने से शरीर स्वाभाविक रूप से स्षिकुडता है और बंध हो जाता है यह कुछ समय बाद खोल जाएगा लेकिन उस समय बंध हो जाएगा खास तोर पर अगर आप ठंड़े पानी से नहा रहे हैं शरीर को खोल जाना चाहिए शरीर को पानी को ग्रेहन करना चाहिए और अगर आप इसे साबुन की तरह भी इस्तमाल करें आप इसे जितना चाहे उतना लगा सकते हैं और पानी से इसे धो सकते हैं तब शरीर को जो महसूस होगा उसमें आपको अंतर पता चलेगा जो अपने आप से नहीं बलकि ये जिस तरह से आपके तत्वों को खोल देता है इसलिए पर अगर ये आपके लिए संभव न हो पाए आपके पास अपनी साधना के लिए बस कुछ सीमित समय ही है तो जिन जगाओं पर आपको ये लगाने की ज़रूरत है वो है आपके पैरों के तलवे बहुत ज़रूरी है और आपकी हधेलिया, नाभी के पास, अनाहत चक्र जहां पसलियां मिलती हैं, गले का गड़ा या पूरा गला और माथा, आप सिर्फ यहां लगा सकते हैं या फिर चाहें तो पूरी जगह पर, या अपने पूरे चहरे पर लगा सकते हैं, अगर आप चाहें तो, लेकिन ये सुविधा का सवाल है, हो सकता है कि आपको काम पर जाना होता है और आपको लोगों से मिलना होता है, अपने चहरे पर मिट्टी का लेप लगा कर ये प्रैक्टिकल नहीं होगा, हाला कि आप इसे केवल ऐसे रख सकते हैं, जैसे कि विभूती को लगाया जाता है, वैसे ही आ लगा सकते हैं। आप इसे अपनी सुविधा के हिसाब से कीजिए। लेकिन इसे महीने में कम से कम एक बार या हफते में एक बार या जितनी बार हो सके उतना करने में कोई नुकसान नहीं है। की दरिश्टी से बिहद लाब होंगे जो साफ तोर पर देखे जा सकेंगे।